Hello friends, welcome to Brain IQ. मेरा नाम है Saubhagya Lohia और इस वीडियो में हम जानेंगे Magnets के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Magnets क्या है, Magnets को किसने डिस्कवर किया था, मैग्नेटाइट क्या है और Attract और Repel के बीच में डिफरेंस क्या है। So let's start. What are magnets? So substances जो कि एक Magnetic Field जनरेट करे उन्हें हम मैग्नेट के नाम से रेफर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अर्थ का जो कोर है, सन है, जो जितने भी मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट्स हैं उनमें दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल। इन पोल्स की एक बात है कि जो ऑपोजिट पोल्स है वो Attract करेंगे यानी कि एक साथ आएंगे, और जो लाइक पोल्स है यानी कि सेम पोल्स है वो Repel करेंगे यानी कि एक दूसरे से दूर जाएंगे। जो Magnets है वो अपनी अट्रैक्शन की मदद से काफ़ी मेटल्स को भी पुल कर सकते हैं और ऑब्जेक्ट्स को भी पुल कर सकते हैं। For example iron, cobalt, nickel और कुछ मेटल्स ऐसे भी है जो नहीं पुल कर सकते Magnets, जैसे ब्रास, कॉपर, जिंक, एल्यूमिनियम। और जो स्टील है वो पुल तो करते हैं Magnets, लेकिन अगर स्टेनलेस स्टील को बात करा जाए तो वो मैग्नेट स्टेनलेस स्टील को नहीं Attract करते। तो who discovered magnets? Magnets को इन्वेंट नहीं करा गया था, रादर एक नेचुरली अकरिंग मिनरल जिसका नाम है मैग्नेटाइट, उससे डिस्कवर करा गया था। ट्रेडिशनली माना जाता है कि जो एंशिएंट ग्रीक्स थे वो मैग्नेटाइट के डिस्कवरर्स थे। ये एक शेपर्ड है जिसका नाम है Magnets, उसकी स्टोरी है। जब Magnets हिल पे जा रहा था एक बार, तो उसकी जो स्टिक थी जिसके आगे आयरन का एक पीस था वो एक रॉक पे स्टक हो गई और वो जो रॉक था वो मैग्नेटाइट कंटेन करता था। इससे Magnets को, Magnets की डिस्कवरी हुई। और Magnets की कैटेगरीज भी होती है। Magnets को एक तो Permanent and Temporary में डिवाइड कर सकते हैं और एक Artificial and Natural में डिवाइड कर सकते हैं। Artificial जो कि मैनमेड Magnets है और नेचुरल Magnets जो कि नेचर से ऑब्टेन करे जाते हैं। इनके एग्जाम्पल देखें तो Artificial Magnets में है जो कि मोटर्स में होते हैं Magnets और डैम्स में भी होते हैं Magnets. जो जनरेटर होता है डैम्स में वो मैग्नेट से ही चलता है। और नेचुरल Magnets में एग्जाम्पल है मैग्नेटाइट रॉक्स, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, और अर्थ का कोर एटसेट्रा। Permanent और टेम्पररी की बात करें तो इनकी डेफिनेशंस है जैसे permanent magnets are one that retains its magnetic magnetic property for a long period of time, यानी कि जो Permanent Magnets होते हैं उनकी जो मैग्नेटिक की प्रॉपर्टी होती है वो बहुत समय के लिए रहती है। इनके एग्जांपल्स है जैसे आयरन का रॉक, Magnets जो है रेफ्रिजरेटर्स पे जो हम लगाते हैं, Temporary Magnets की डेफिनेशन है, Temporary magnets are those that simply act like permanent magnets when they are within a strong magnetic field. Unlike permanent magnets, however, they lose their magnetism when the field disappears. For example, paperclip attracted to a magnet, iron pin in a magnetic field. इसका मतलब है जो टेम्पररी Magnets होते हैं वो एक तरह से परमानेंट Magnets की तरह ही एक्ट करते हैं जब किसी परमानेंट मैग्नेट की स्ट्रॉन्ग Magnetic Field में वो हो। Permanent Magnets की जगह, इंस्टेड ऑफ Permanent Magnets, ये जो है ये अपने मैग्नेटिज्म के प्रॉपर्टी को लूज करते हैं जैसे ही अपने फील्ड से ये चले जाते हैं। और इसके एग्जांपल, अगर आप पेपर क्लिप को मैग्नेट की रेंज में रखो तो पेपर क्लिप मैग्नेटिक बन जाएगी और आयरन पिन जो है उसे भी रेंज में रखो तो वो भी मैग्नेटिक बन जाएगी। तो अब हम Magnetic Field की बात कर ही रहे हैं तो Magnetic Field को भी डिस्कस कर लेते हैं। जो Magnetic Field है वो मैग्नेट की फील्ड है जहाँ पे कि जिसके अंदर मेटल्स जो है वो Attract होते हैं। ये जो फील्ड है ये इनविजिबल है और हम इसे देख नहीं सकते, लेकिन कुछ तरीके हैं जिससे हम इसे देख सकते हैं। ये है, आप एक मैग्नेट लीजिए और मैग्नेट के ऊपर एक पेपर से ढक दीजिए। इसके बाद जो आप आयरन फिलिंग्स को पेपर के ऊपर स्प्रिंकल करिए। उसके बाद जब आप पेपर को जेंटली टैप करोगे तो आपको दिखेगा कि जो Magnetic Field है वो किस शेप में है और कैसी होती है। तो इससे आप एक आइडिया लगा सकते हो कि Magnetic Field क्या है। अगर हम Magnets को अपने डेली लाइफ में देखें तो Magnets आजकल हमारे पास हर जगह है। जो स्टिकी चीज़ें हम रेफ्रिजरेटर्स पे लगाते हैं वो Magnets है, जो कार व्हील्स है, फैन रोटेट करता है, एनालॉग वॉचेस है, वो सब जो मोटर से वर्क करती है वो मोटर भी Magnets के वजह से काम करती है। अगर मैग्नेट नहीं होगा तो कम्युनिकेशन इक्विपमेंट और इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोडक्शन है वो, वो ख़त्म हो जाएंगे। जो अर्थ है वो भी, क्योंकि उसका अर्थ का कोर भी मैग्नेट से ही है, तो अर्थ भी रोटेट और रेवोल्यूशन करना बंद कर देगा और जो ऑर्बिट है वो कोई नहीं रहेगा बिना Magnets के। तो हम देख सकते हैं कि Magnets हमारे डेली लाइफ में कितने इंपॉर्टेंट है। मैग्नेट से Segregation of Wastes भी किया जाता है। जब आप नियर लैंडफिल एरियाज या रिसाइकलिंग फैक्ट्रीज में जाओगे तो आप नोटिस करोगे कि मशीन्स होती है जिनमें कि Magnets है, जिससे कि मेटल्स को नॉन मेटल्स से सेपरेट करा जाता है। तो यहाँ पे भी जो Magnets है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है Magnets पे, रादर दो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है। पहला है, जो मैग्नेट है अगर आप उसे फ्रीली एक रोप से टाई कर दोगे, से आपने उसे रोप से टाई कर दिया और पिन से हैंग कर दिया, तो जो नॉर्थ पोल होगा मैग्नेट का, वो साउथ पोल को फेस करेगा और साउथ पोल नॉर्थ पोल को फेस करेगा। ये क्यों होता है? जो अर्थ का जियोग्राफिकल नॉर्थ है, यानी कि जिसको हम नॉर्थ मानते हैं, वो असल में मैग्नेटिक साउथ पोल है। और जो जियोग्राफिकल साउथ पोल है, जिसको हम साउथ पोल मानते हैं, वो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है। इसलिए दूसरा फैक्ट है कि अगर आपने लद्दाख में मैग्नेटिक रोड के बारे में सुना होगा तो आपको पता होगा कि एक गाड़ी को अगर आप न्यूट्रल मोड पे रखो तो वहाँ पे वो ऊपर जा, नीचे जाने की जगह ऊपर चले जाएगी। और इसकी जो स्पीड है वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर होता है। ये उन मैग्नेटिक हिल्स की वजह से होता है। और ऐसे हिल्स पूरे वर्ल्ड में all around the globe present है। तो अब मैं एक बार आपको लद्दाख में जो मैग्नेटिक हिल है उसकी लोकेशन दिखाना चाहूँगा। तो ये इंडिया में लद्दाख रीजन में है, जो कि आप अब देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पे। तो ये है मैग्नेटिक हिल लद्दाख की। इसी के साथ ही मैं वीडियो ख़त्म करना चाहूँगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। Thank you, bye bye.